आलिया भट की बीट रूट सालड रेस्पी आज हम फॉलो करने वाले हैं वो भी स्क्रच से हमने बीट रूट को धो किये पानी में उबालने के लिए 5-7 मिनट के लिए रखा है थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसे पील करेंगे और खिस लेंगे बीट रूट काफी लोगों को पसंद नहीं आता पर ये इसकिन और स्टमक के लिए बहुत अच्छी है हमने ग्रेट बीट रूट को बोल में डाल दिया है अब उसमें एक कप तही डालेंगे एक पिंच काली मेर्च और थोड़ा सा चाट मसाला थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल दिजे और पारी कटावा हरा धनिया अब तैयारी करते हैं तड़के की जो बहुत इंपोर्टेंट है तेल में डालिए जीरा और सरसों और थोड़ा सा हिंग आब इसके उपर डाल दिजे करी पता और जलने से पहले डाल दिजे से चुकुंदर दही के मिक्स पर वाव बन गया डालिशियस और हल्दी बीट रूट सालेट